लोगसिभा चुनाव से पहले उत्तराखंड में सत्तापक्ष के साथ ही विपक्षी दल अपने संगछन को मजबूत करने के साथ ही संगछन में बड़ी बदलाव की तैयारियों में लगे हुए हैं एक तरफ जहां कॉंग्रेस में प्रभारी बदलने समेट संगछन में बड़ी बदलाव की आसार हैं तो वहीं दूसरी ओर उत्तराखंड क्रांती दल में नए नेतरत्व की कवायाद चल रही है इसके लिए पार्टी का अधिवेशन भी 24 से 25 जुलाई को होनी जा रहा है माना जा रहा है कि अधिवेशन में नए नेतरत्व पर महर लगेगी तो वहीं सत्ताधारी दल बीजेपी दायत्वों के वटवारे के साथ ही कैबिनेट वस्तार पर कारे कर रही है मुख्यमंतरी पुषकर सिंग्धामी ने खुद कहा है कि कैबिनेट वस्तार को लेकर हाई कमान में मन्थन चल रहा है अब सवाल यह है कि क्या लोगसभा चुनाव से पहले बीजेपी दायत्वों के वटवारों के साथ ही कैबिनेट का वस्तार कर पाएगी आज इसी मुद्धे पर होगी वस्तार से बाद चीत लेकिनों से पहले एक नजर आज की से स्पेशल रिपोर्ट पर लोगसभा चुनाव से पहले उत्राखंड में एक बार फिर कैबिनेट वस्तार वा फिर बदल की इस जर्चा तेज हो गई है माना ज़ा रहा है कि बेजेपी हाई कमान के मंजूरी के बाद धामी कैबिनेट का विस्तार और फिर बदल हो सकता है वहीं कई मंत्रियों के अच्छानक राजजिपाल से मुलाकात के बाद चर्चा को और बल मिलने लगा है बतादें कि धामी कैबिनेट में पिछले लगभग सवा साल से तीन मंत्रियों के पद खाली चल रहे हैं जबकि इसी साल अप्रेल माह में कैबिनेट मंत्री चंदर नाम दास के आकस्मिक निधन के बाद एक अन्य पद रिक्त हो चुका है फिलहाल उनके सभी विभाग मुख्यमंत्री पुश्कर सिंधामी स्वयम सभाल रहे है कैबिनेट विस्तार का समय जैसे जैसे लंबा खिच रहा है तो बीजेपे विधायकों की बेचैनी बढ़ती जा रही है कई विधायकों मंत्रीपत के लिए लाइन में भी लगे है कौन नहीं बनेगा और कभ इसका डिकलेरेशन होगा क्योंकि विष्टार तो सम्हावत है तो इन डिकलेरेशन कभ होगा यह पार्ट को तैकरना है कभी बड़ा एक्स्पिरेंस रहा है सब नगर्णिक में देखिए बहुत जादा एक्स्पेक्शन मेरे रहती नहीं है कि राजनिती संभावनों का चेत्र है इसमें होना न होना यह सब विष्टार के गर्त में रहता है को पहले से प्रिडिक्टिब नहीं होता है लेकिन इस बहुत रंबे समय से दिर्वर्म में काम करने का मुखा दिया है आदेखिए कैबिनेट विस्तार पर निड़ें लेना मानेनी मुख्यमंत्री के विशेश विवेक अधिकार पर है और उनको आविश्यक्ता किस समय किस व्यक्ति की परती है किन विधायकों को मौका एक तरफ जहां सत्ताथारी दल यानि की बीजेपी दायुत्यों के बटवारे के साथ ही कैबिनेट विस्तार की तैयारियों में लगी हुई है तो वहीं दूसरी ओर कॉंग्रिस में प्रभारी बदलने समेत संगठन में बड़े बदलाव के आसार है और इतना ही नहीं उत्त खंड करांती दल में भी नयन रेतित्तु की कवायद चल रही है इसके लिए पार्टी का अधिवेशन भी 24-25 जुलाई को होने जा रहा है दूसरे मेने जाता हूं और यह सवभाविक प्रक्रिया है अपने नेताओं से मिलना अपने प्रभारी से मिलना प्रदेश के विशेश जो मुद्दे हैं जैसे इस समय घटनाएं गठी है उन विशेव पर चर्चा करना के दारनात में सूने का जो मामला है इधर जो से नया दक्स बना है लेकिन अब भी हम कोशिश करेंगी सर्व समति से हो जाए लेकिन हमने इसके साथ ही साथ चुनाओं की भी टैयारी कर रखी है अगर सर्व समति नहीं बनी और किसी कारण से चुनाओं की नौमत आईगी तो चुनाओं भी कराये जा सकते हैं कुल मिलाकर धामी कैबिनेट के वस्तार और फेर बदल की खबरों से ही नेताओं की हलचल बढ़ गई है धामी कैबिनेट से तीन मंत्रियों की छुट्टी की चर्चाएं भी फिर से शुरू हो गई है माना ज़ारा है कि जन मंत्रियों की पफोर्मेंस सही नहीं होगी उस मंत जिपाल से भेट की है और इसे कयास बाजी बढ़ने लगी है देखना होगा सियम धामी अपनी कैबिनेट में क्या कुछ बदलाव करते हैं और क्या अन्ने दलों में हो रहा बदलाव कोई सकारात्मक परिणाम उनकी पार्टी के लिए ला पाएगा या नहीं इस पर भी सब क ये निगाहें बनी रहेंगी उत्रा खंडेस रिपोर्ट है और भी महमान आगे हमारे साथ में जुड़ेंगे उनसे भी हम आपको रुभरु कराएंगे लेकिन फिल्हाल आप सभी का बहुत स्वागत और शुरुआत करना चाहेंगे संजीव वर्मा जी के साथ जोकी भारती जुन्ता पाटी के प्रवक्ता हैं संजीव जी तस्वीर साफ नहीं है क्या लगता है क्या 24 के लिहाज से आप लोग भी बड़ी वद्लाव कर सकते हैं और हम चीज़े देखने को मिल सकती है संजीव जी हमारे साथ चूड़े हुए है क्या अलो अलो जी संजीर जी संजीर जी बोले है अ गरीमा जी आवाज मिल नहीं यह में जी बिलकुल आपकी आवाज आरी अपनी बात को पूरा कर रहा है गरिमा जी देखिए जिस तरह से भारतियंदा पार्टी का महा जन्संपर कभियान चल रहा है और इस समय हम अपने महा जन्संपर कभियान के अंतिम चरण में हैं जिसमें घर-घर ज़ता कर हम लोग प्रतियक परिवार से संपर कर रहे हैं और उनसे मिस कॉल के माध्यम से पार्टी से जोड़ने का हम लोग आग्रह कर रहे हैं और जिस प्रकार से हमारे तमाम वरिष्ट नेता केंदर से भी इस कारेकरम में लगातार जोड़े हुए हैं और चाहिए लोग सभा से लेकर विधान सभा तक और प्रदिक जिले से लेकर मंडल तक और बूत तक हम लोग और हमारे जितने भी कारे करता है पूरी तरह से एक महासे सक्रिय हैं और पार्टी को एक बहुत एक सकरात्मक रिस्पॉंस मिल रहा है तमाम जनता माने मोधी जी के कारियों से पूरी अभिभूत है मुक्खे मंत्रे जी के जो उत्राखंड का जिस पकार से बहुत तेजी के साथ डवलपमेंट हुआ है तमाम नई नई योजना है परियोजना है इ और जन भावनां के अनुरूप मैं सोचता हूँ उससे जनता का एक भारतियन्ता पार्टी के प्रति जो एक एक है उसमें और अधिक्वरती हुई है जहां तक हम भारतियन्ता पार्टी कि लगतार काम कर रही है को एक केंद्रित करते हुए हम लोग जनता के बीच जा रहे हैं वहीं यदि हम विपक्ष को देखते हैं कॉंग्रेस पार्टी को देखते हैं और अन्य दल आम आधिव पार्टी हुई युकेड़ी पार्टी हुई तो इनके अंदर जो अपनी उठापटक वह पोक की इस्थित प्रदेश देख्ष महराजी के साथ अभधरता रूर्ड़की के आरेकरता कर जाते हैं उनके साथ मारपीट कर जाते हैं तो यह उनके अंदर का मअमला है उनको पार्टी के अंदर की बात हैं हमको कोई विशेश इस पर टिपनी नहीं करनी चाहिए लेकिन क्योंकि को ओंग् जो जनाहधार उनका रहा उसको भी वे पूरी तरह से अपनी जन विरोधी कार्य प्रणाली के चलते वो पूरी तरह से नकार चुके हैं और जन्ता उन लोगों को पूरी तरह से नकार चुकी हैं आज वो की स्थिति पे हैं चहां तक आम आधिकी पार्टी की हम बात करें तो विकत दो हजार पाइस का जो चुनाव हुआ दो हजार पाइस के चुनाव में आप देखें सतर विधान सभाव में वो लोग चुनाव लड़े और अडशट में उनकी जमानते जप्त हुई तो मैं सोचता हूं तमाम विपक्ष को एक तरह से पूरी के पूरी तरह से जनता यहां के नकार चुकी है और आने वाला जो हमारा दो हजार तेजिस का निकाएं के चुनाव है और दो हजार चुविस के हमारे लुक सभा के चुनाव है पूरी तरह से भारती जिंता पार्टी के साथ जनता है और एक पचंड बहुमत के साथ भारती इंता पार्टी फिर एक बार और मन्य मोदी जी फिर एक बार इसी चुनाव में वधान सभा के आपके मुख्यमंतुरी को जनता ने नकार दिया था जिसके बाद किस तरीके से वो दुबारा से खटीमा से चुनाव में मैदान में आए वो आम जनता जानती है सर और रही बाद जैसे बाकी के दलों की बात वैसे तो मैं आपने अभी UKD को लेकर बात कहीं मैं कॉंग्रिस के पास जाती इसके बाद लेकिन अपने सुना संजीव जी ने कहा कि UKD का फिलाल कुछ नजर नहीं आता आपका जनाधार लगातार खोता रहा और अब तो आपके यहां पर जो नित्रत्व है उसको लेकर भी अलचल मची हुई है क्या लग रहा है आने वाले वक्त में इसके बाद लोकसभा का चुनाव है UKD कुछ करेगी क्योंकि उत्राखंड क्रांकी दल का बड़ा एहम रोल रहा है बड़ा एहम किर्दार नभाया है उत्राखंड के लिए लेकिन बावजूद इसके लगातार जनता तक ना पहुँच पाना जनता का व जो हुआ जब आरी हो गी बूलिए उत्राखंड का अंगी डल एक ऐसा दल है जो जनक है उत्राखंड का आपको संजीप ब्हाईसाब हमारी जो है भाजपां से है भाजपा एक सदाफनी पार्टी है ज्याता ये जो पर पेता हूँ हुँ जो पिता होता है उसके प्सके बच बहुत तुफान के उपा जो टोक्री थी वो बेटे की थी अब बेटे जब बड़े होते हैं तो ननायक भी निकल जाते हैं उत्रखन कांधी दल तो जनक है उत्रगंड का है वो हमेशा तीन और तेरा क्या वो तीस और साथ पर भी है आपके तर्णाने पर बात कीज़ेगा अब बहुत शांती से सुना आपको प्लीज संजीव जी मैं आउंगे आपके पास आपको जो कहना आप कह सकते हैं पहले इस अब जिस चश्मे से भाजपा इससे में अपने आपको देखती है वो यह शायद भूल गई कि उसे कितना है एडिटशिप पे हैं जनता ने स्उकार किया क्योंकि जनता ने माना कि दूस्री पार्टी भरष्टाचाय कर रहे गी हैज वर्तमान में जितने भाहरती जनदा पार्टे समय में हो रहे हैं उनको यह लाग्ष्पा है आपनी मूझ से हमारी UKD मैं मैं मानता हूँ कि हम लोग एक जन्मत को लेने में लंबे समय से फिर्वात में हमारे चारवी धाक आए उसके पाद ये ग्राफ मिंचे गया लेकिन इसके पीछे बहुत बड़ा कारण भी रहा क्योंकि क्रांतिकारियों की पार्टी है सत्ता के लोभी उनकी पार्टी नहीं थी और इसलिए कोई बहुत ज्यादा सत्ता की तरफ किसी का अग्रेशन भी कभी नहीं रहा लेकिन हां वर्तमान हाला जो आज उत्रकंड के हैं उसको देखते वे UKD का शीर्स नेत्त्र से लेकि हर व्यास्ति चिंतित है आज अगर हम जैसे लोग अपने प्रोफेशन को छोड़के UKD में आ रहे हैं तो इसलिए नहीं आ रहे हैं कि हमें राजनीती से बहुत लगाओ है यह हमें राजनीती परकास्थाओं में अपने को MLA MP या CM बनाना था जैसा कि लोग करियर बनाते हैं राजनीती में हम आज अगर उत्रखंड गांधी दल में हैं और मुझ जैसे कई नए चेहरे UKD में आ चुके हैं तो वो इसी वज़े से आए हैं कि वर्तमान सत्ता यहां दलाली ब्रस्टचार घूसकोरी अपनों के केस दवाना दूसरों पे जूटे आरोप लगा के मुकदमों में फसाना इस तरह के का और दिवागर भट सरका सीधा सीधा है कि अब हम नई लीडर्शिप को सामने लाएंगे और UKD में बहुत जल्दी आपको एक नई लीडर्शिप दिखेगी निकाइचनाओं को लेके हम लोग लामबद हो चुके हैं हमारे जिला सम्मेलन पूरे हो चुके हैं हमारे डेलिक तक पहुंच पाने में काम्याब हो पाएगा क्योंकि इसके पहले हमने देखा है कि किस तरीके से आंसिये पर उत्रकंड क्रांटी दल नजर आ रहा था ठीक है अनुपम जी आपके पास लोटेंगे कॉंग्रेस से हमारे साथ में सुनीता प्रकाशी हैं प्रदेश प्रवक्त की ही नजर आती है लेकिन हमने विधानसभा के चुनावों में देखा आपको भी बहुत उम्मीद थी और ऐसा माना जो रहा था कि कॉंग्रेस पार्टी बढ़हत बनाएगी काफी हद तक हुआ भी ऐसा लेकिन जीत के मोहने तक नहीं पहुंच पाई अब इस बार क्या नए आपने कहा कि अंतरकल है यह उसमें आपस में लोगों के नहीं एक मत में नहीं अगर आते हैं लेकिन अगर वह आपसी सहमती तक ही सीमित रह جाए वह आपकी पार्टी के बीतर तक रह जाए अगर बाते बाते बाहर आएंगी तो फिर तो उस पर बोला जाएगा और यह अंतरकल है कहीं आपको दिखाएंगे देगा हम 24 के लिए बिल्कुल तयार हैं जैसा कि भाराज जोड़ो यात्रा से हमने की त्यारी शुरू कर दीती और उसका असर आपको करनाटक में भी मिला है हमारी उमीद है कि हम उत्राकण में भी अच्छा परदेशन करके दिख और लोग सबचना दोनों हम जितने का पुरा प्रयास करेंगे क्योंकि देखें आप जनता देख चुकी है भाज़बाग को भी बहुमत की सरकार है आप दोस्त लगाते हैं कि कॉंग्रेस ने यह नहीं किया लेकिन जनता ने आम पूर बहुमत नहीं दिया आपने कई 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 आपके आवाज ठीक से मतला नहीं आ रही है तो मैं कोसिस कर रही हूं बोलने की लेकिन आप मेरा ओडियो ठीक आरी है हम तक आपकी आवाज बिल्कुल ठीक आरी है आप अपनी बात को पूरा कर सकती है आपके पूरा कर लेकिन किया है कि जिसाज़ी कि भाज़न का बहुमत की सरकार ने के बाद अरुज को कि सरकार देने में असफल रही है बाब जूत इसके जंता का प्यार मैम इनके पास क्यों आता है हम यही तो पूछ रहे हैं अगर हमने देखा इस बार के सीटों में भी कई न कई कमी आई ती आपकी पार्ची ने खुब अच्छी टक कर दीते हैं लेकिन क्यों अखिर सत्ता कि आमाद्धी पार्टी भी इस बार तो चुनावी मैदान में थी जनता को आभार वापर उनकरना चाहिए लोगों को कि जनता नी 70 साल के बाद इनको आने कम वाका दिया करने चाहिए आप कहा कहा की मुद्दे लेकि आते हैं मुझे क्या में आपको बता हूँ आप मदर कौसी जी को डेकरीजिए बश्टाचार मिलेते हैं इतने पुराने नेता हैं हमारे उसके बाद उनके ओपर बश्टाचार के आरोब लगना अपने आप में दुर भागिया है उनको नेतिक जिम्हेदारी के नेतिकता समझने के साथ पस्तिफा देना चाहिए आपके संगटन को उनके ओपर जो है कुछ अनुशासन कारवाई करनी चाहिए थी कि आप जबाब दे कि आपके पर यह लग रहे हैं लेकिन पूरा का पूरा भाजपा और पूर बहुमत की सर फश्ति पर्ड़न को ठीक ने कि लिए क्या करें कि अभी एक कबर हैं कि संगटम में बड़े बदलाव हो सकते हैं का यह जो समस्याएं हैं जैसे मैं आंतर के लिह आपकी समस्या से आप अपने दल को बालेंगी तांकि आपका दल भी आगए बढ़ सके आने वाले व समस्या और दूंदोट करने के तयारी है आपके पास देखें आप हर हर पार्टी में देखें का बदला होता है परभार कि है कि अई द्धातंु है कि परभारी कितने साल रहेंगे दो साल में तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि जल्द से जल अगर इसका नेने होता है तो मेरे ख्यासे दूसरे लोगों को इसकी बोलने का मौका नहीं विलेगा इसलिए बेलकुल बेलकुल सुनिता जी आपके पास लोटेंगे और मेहमान संगेता जी बहुत स्वागत आपका भी हमारी चर्चा में संगेता जी अभी आपने सुनी लिया होगा कि संजीव जी ने आम आपनी पार्टी के लिए कहा कि भाई इनकी तो जमानत तक जब्त हो गई थी सच भी है खूब महनत हुई अजबहट जी की और से खूब महनत की ग और अब जब 24 का चुनाव है से पहले सबसे पहले संगेता जी अन्म्यूट करें देखे गरीमा जी 2022 का हमने 70 विधान सभा की सीटों पर सुनाव लड़ा और उसमें हमारी कमी रही जो हम जनता तक अपने मैसेज को नहीं पहुचा पाए जो हम बात जनता से करना चाते से वो संबाद हमारा उस करीके से नहीं हो पाया और जनता का जो वहुमत था वो हमें न सरकार है यूपी गुजरात में हमारी सीटे हैं गोवा में हमारी दो सीटे हैं तो सबसे जल्दी कोई ग्रोस करने वाली पार्टी भी आम आदमी पार्टी ही है जिसने काम करके जनता के बीच दिखाया और दो राज्यों में अपनी सरकार बनाई चाहे बीजेपी हो उसको ए इनकी सरकार बनाई, बहुत जादा बहुमत के साथ इनकी सरकार बनाई, कि उत्राखंड में एक पूर्ण बहुमत की सरकार आएगी, एक डबल इंजन की सरकार आएगी, तो बहुत कुछ विकास देखने को उत्राखंड को मिलेगा, इस दीज से उत्राखंड जूज रहा था, क कानून अभी सरकार ने आखिर उत्राखंट को गया दिया एक राजदानी नहीं मिली बू कानून नहीं मिला लगतार पहली सरकार में भी मुक्क्यमंत्री बदलते रहे मुक्क्यमंत्रियों की प्रियोक्षाला रहा आज भी जो गाउं है जो पहाड़ी छेत्र हैं हमारे वहाँ आज भी बिखली पानी की समस्या है ठीक है ठीक है लेकिन संगिता जी सबसे बड़ी बात यह ना ठीक है यह सारी समस्या है है यह सारे आरोहपप राजनुतिक दल होने के नाते संजीव जी पर लगा सकती है लेकिन सबसे बड़ी बात ये ना कि जब चुनाव हुआ था उस दोरान हमने देखा था कि आपको भी जनता का प्यार नहीं मिला अब उसको सुधारने के लिए आप अपने दल में क्या कुछ बदलाव करेंगी इस पर हम आपसे जवाब लेंगे अब 24 की चुनाव के लिए क्या बदलाव संगटों में देखने को मिलेंगे संगेता जी हमारे साथ पर लागतार पनी हुई थी उनसे ही हम जवाब ले रहते हैं जो रिकॉर्ड तोडने के बराबर था आपका भी दल इस बार चुनाव में था अगर करता अच्छा तो कहीं न कहीं मुश्किल हैं सीधे तोर पर बीज़ेपी की खड़ी होती लेकिन आप ये बताईए जैसे चुनाव वहाता उसके ठीक बाद अजय भट ने स्तीफा दे दिया था अब क्या आप आपनी पार्टी आने वाले चुनाव को ध्यान में रखते होएं इनके लिहाज से अपने संग्रशन में बड़े बदलाव करेगी ताकि आने वाले चुनाव आमाद्मी पार्टी मजबूति के साथ उतर सके प्रभारी थे उतराखर्ण आमाद्मी पार्टी में उनको बदल दिया गया है नए प्रभारी उतराखर्ण को बिल चुके हैं तो निर्मान है वो नए सिरे से खवायच शुरू हो गई तबी किज़ों पर काम हो रहा बहुत जल्द सबके सामने भी होगा अदैक जो मैंने कहा कि हमारी कमीहास ही हम जनता तक नहीं पहुंचा पाए हुसका खामियाजा हमने बुख रहना लेकिन इसको तो जनता के बीच बताएंगे तो जनता का भरोसा आम आदमी पार्टी को जरूर मिलेगा और जिस तरह से एक दूसरी पार्टी ने उन्हें ठगने का काम किया है तो वो हमारे लिए विश्वास की ताकत बनेगा और जनता आम आदमी पार्टी पर जरूर भरोसा करेगी जिस तरह से हमने दिल्ली में चाहें वो महिलाओं के लिए काम हो चाहें वो तिक्षा में काम हो स्वास्त में काम हो जो भी काम हमने दिल्ली में किया है वो हमारा एक रोल मॉडल है उत्राखंड में भी बताने के लिए कि हम उस तरीके से जब यहां आएंगे तो उस काम को करेंगे हम घर-घर तक काम को पहुचाने का काम करेंगे गरीमा जी और पूरी ताकत के साथ चाहें वो 2024 का चुनाव हो या निकाई चुनाव हो फुलड़ेंगे बलकुल साफ तो पयाई तयारी आपकी भी पार्टी की है लेकिन देखना होगा आपकी पार्टी पर जो बदलाव होंगे उन पर जनता कितना यकीन कर पारती यह भी बहुत बड़ी बात है अब राजनेतिक विशलेशक हमारे साथ में मनोश ध्यानी जी से बहुत स्वागत आपका भी मनोश जी में सबसे आखिर में आपके पास आई सिर्फ इसी विजह से कि आप भी राजनेतिक दलो की क्या पृतिक्रिया आती है उनको सुन ले उसके बाद अपनी टिपड़ी जो भी पृतिक्रिया देनी है वो दें आपको क्या लग रहा है उत्तरा खंड में दे बड़े बदलाब होंगे इनका फाइदा होगा आने वाले शुनावों में और किस लिहास से किये जाएंगे क्योंकि जैसे ये खबर आई बीजेपी में भी क्यापिनेट वस्तार हो सकता है कई विदायकों की धड़कने बढ़ गई है गरिमा जी जो राजनिती है वो दो ची अगे बढ़ेगा और दूसरा उसके उस राजनितिक माहोल में जो तरंगे उत्पन होती है उन तरंगों को मेटनी की शमता कि संगटन के पास बेतर हो अगर हम बात करें तो उत्राखंड में पर्शेप्शन की राजनितिक अगर बात किया जाए तो इसमें एक बहुत बड़ परदेश के मुखे मंतरी हैं उनकी पूरी कोशिश है कि अजेंडा को पर्शेप्शन को इस तरीके से क्रियेट किया जाए कि जिसमें उत्राखंड हिंदूत्वों का मॉडल नजर आए पूरे देश के भीतर और जनता उस रूप में उसकी और बड़े लेकिन दूसरी और ज सरकार की विफलता, सरकार की दबंगई, सरकार के मंतरियों की दबंगई और जो इनेफिशेंसी है जाए वो महेंगाई के रूप में हो वो सामने नजर आए और मुझे लगता है कि यह जवर्दस धंक से चल रही है कि पर्शेप्शन की राजविती में इस समय लगबक 50-50 का रेशियो में चल रहा है, सांगटनिक भाचा जो है बहुत मजबूत होता है किसी चुनाव को जीने के लिए और उसमें चुनावी राजविती का परबंदन जो फूत लेवल से परारम होता है, परचारों तक चलता है, चुनाव के अंतिम शण में बोर्ट जिस दिन काउंट होते हैं और रिजर्ट निकलता है, वहाँ तक बलकि यूँ कहिए कि जीतने का जिला जिकरियों के माज़िन से लिया जाता है, वहाँ तक को खेल चलता रहता है, और उसके बाद सरकार बनाने बिगारने के खेल में जो सूटकेस पॉलिटिक्स आती है, वो बहुत बड़ा मह पॉलिटा करती है, आज दोगतंत्र में पारदर्शिता सुशाशन के नाम नहीं हो रहे हैं, और नाहीं सरकारे बनी हैं, उतराखंड में भी जो पास सितारा सुश्टित्री की विजायकों को ले जाने का, वह हम लोग ने देखा है, चार्कड पॉल्मानों की प्लाइटें म में ले जाते हैं, तो उतराखंड की राजनिती में जहां तक चुनावी राजनिती का बात है, उसमें जो वाइल्ड मशीनरी और जो पैसे का खेल है, उसमें भार्टिय जंता पार्टी के पास बहुत बड़ा एज है, ताकत है, ये तो नजर आता है, लेकिन मुझे लगता ह कि जिस परकार से राश्टिय राजनिती का भार्टिय राश्टिय कांग्रेस ने सीखा है, और भार्टिय जंता पार्टी से बड़ी तेजी से वो सीख भी रहे है, जैसे के आम आदमी पार्टी का एक बहुत बड़ा पक्ष रहा है सोशल मीडिया में, जैसे ट्वीटर में, सोशल मीडिया पे इस्टाग्राम पे वो लगबग भारतिय जिनता पार्टी के जो आईटी सेल को टक्कर देती रही है ये कम से कम दिल्ली मन नजार आता रहा है तो मैं पिछले कुछ समय से देख रहा हूं कि भारतिय राश्टिया कंग्रेस ने इस शेत्र में बड़ा थासिल की है मजबूती बना रही है और कोशिश कर रही है कि इनके परवक्ता भी अटैकिंग हूं जंबीरता से मुद्दों के साथ खड़े हूं और आईटी सेक्टर जो इनका है वो भी पायड रहे तो लड़ाई पराबर की होती जा रही है लेकिन और चुके आमादी पार्टी न सबसे बड़ी बात है उत्तरा खंड करान के साथ बहुत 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 बड़ा है कि आमादी पार्टी को यहां पर दिखाना पड़ेगा और सबसे बड़ी बात है उत्तरा खंड करान के दल को जो जमीलिम होते हैं उत्तरा खंड के शेत्रियम होते हैं उन पर कंसंट्रेट करते हुए अपना फोकस सतर सीटों में ना लगाते हुए कोशिश करनी चाहिए कि वो कम सकें 5 से 10-12 सुटों तक क्थी तरीके से लिए बिलकुल अभी तो उनके साम ही सबसे पहले उनके लिए बहुत जरूरी क्योंकि जिस तरीके सहाशिये पर वो जा चुके हैं यह बहुत एहम है उमीद यह थी कि इसके पहले आमाद्मी पार्टी भी इस जगा को ले पाएगी निरणायक भूमिका आप आएंगे क्योंकि कुछ सीटे आ जाती है तो ऐसा म सबी सबस्केर सेजीव कूछ कहा रहते मैं लोगों को यह शिकायत है कि आपने वादा किया था जिसके बाद जंता ने आपको इस राख को पर बठाया यह बहुत है और लोग के रहें कि जंता निराश है अब प्यार है अपको उस्यांठा काक्त्र मिलेगा, तैक्छ index गरीमा जी देवर्बल इंजन की हमारी सरकार है और मैं कॉंग्रेस की हमारी बेहन बैठी है सुपनिता जी मैं आप से भी पूछना चाहूंगा कि आपकी भी 2012 से 2014 तक आपकी भी सरकार रही तो आपने उतरा कंड के लिए यहां की बेहतरी के लिए क्या क्या बड़ी योजना है परियोजना है आप लेकर आई और जहां तक बात भर दिन परड़ी की है हमारी सरकार की है तो मैं अपनी भी बताता हूं आप यदि आपके पास भी जादा नहीं कहता हूं मैं मातर पांच ही यह परियोजना बता दीजी यदि आपने पांच कुछ ऐसी समस्याइं हैं जैसे अभी संगेता जी ने बहुत सारी समस्याइं गनाई हैं चाहे वो करजे की समस्या हो चाहे वो स्मार्ट सिटी की समस्या हो जिसके काम लगातार जो है पिछवरते आए हैं चाहे वो इस्थाई राजधानी की समस्या हो चाहे वो पलायन की समस्या हो इन सब पर कुछ भी नही कि समस्या हो पांच नहीं मुझे लगते पचास समस्याइं मैं गिरा सकती हूं मैं कोई राजनितिक दल नहीं हूं आप मुझे पर चाहिए का तो आरोप लगा दीजेगा आम तोर पर ऐसा होता है लेकिन यह समस्याइं हैं जो आम पानस को उत्राखंट में जहल नहीं पड़ती ग्रिश्म कालियं राजधानी बनाने का काम भरते जिंता पार्टी ने किया ग्रिश्म कालियं वर्ष्णा बार्ज जा रही है जो मात्र शक्ति को जो एंजियोज के लिए हम बड़ी के मात्रा में हम लोग रंड दे रहे हैं और पचास से लेकर साट-चाट अस्य से प्रदिशत तक कि उसमें सब्सिटी देने का हमारे सरकार ने काम किया है जहां हमारे सरकार ने किसानों को तीन लाख रुपे तक करन जिरो परसेंट पर देने का काम किया है जहां इंफ्रस्रक्चर की एक सो पचास लाग करोड रुपे की योजनाय परियोजनाय आज जे ओत्राखंड में गत्रूर्टम नकल विरोधी कानून लाने वाला ओत्राखंड पहला राज्ये जहां कठोर धर्मांत्रन कानून लाने वाला उत्राखंड पहला राज्ये जहां नई श्रिक्षन पिती लागू करने वाला उत्राखंड पहला राज्ये जहां ड्रग फ्री स्टेट बनाने की दिशा में हम लोग बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं और जिस प्रकार से हमने जिस जितने भी वखाइदे दोजार बाइस के चुनाव में जंता से किये थे उसमें चाहे तीन शिलेंडर गरीब वर्क को मुफ्ट देने की बात कही हो उस पर हम लोग पूरी तरह से ख़रे उतने हैं हमने अपने गरीब वर्क को तीन शिलेंडर देने का काम आरंब कर दिया है और जो हमारे अब उसको हजार से बढ़ा कर पंदरा सो रुपे करने का काम हमारी सरकार के द्वारा किया गया है पहले केवल परिवार के एक व्यक्ति को दियाती थी अब हमने पती और पतनी दोनों को रदावस्ता पेंशन देने का काम किया है जहां तक अटल आयोश्मान योजना की बात हो पूरा एक क्रोड पच्चिस लाग जितनी भी यहां की जन्संक्या उत्राकंड की है तमाम वर्ग वो चाहे निचलास्तर हो मध्यम वर्ग हो चाहे अच्छादित है और आप भी आपने बात करी थी स्मार्ट सिटी की तो गरीमा जी मैं आपको बता जे ना चाहता हूं आज आप बिल्कुल निश्पक शोकर किसी भी विक्ति को देहरा दून में भेजिए और सार हमने कितने रिबेट्स की है और कितने रिपोर्ट्स हमने तक से यूब बजट आधर करने वाली आपकी सरकार है य ने की सरकार से अपनी बात को शुरू क्या था आपकी डबल एंजिन की सरकार Nephi काम नहीं कर पा रही है ये हैं एवित कि अगर कोई काम शुरू होता है तो उसका एक लियाउट त्यार होता है ना Cambriaरies Sun बनाएंगे तो ऐसे में स्मार्ट सुटी का काम पुरा होने में कितना वक्त लगिए और एक दिरकालिन योजना है परियोजना है इस समय चल रही है मेरा आप सबसे आगरे हैं कि अपने आँकों पर जो पट्टी बनती हुई है उस पट्टी को हटाईए और विकास को देखनी की आध़त डालिए सर आम जन्मारंस के सामने जो समस्याय होती है उनके आँकों के आगे वैपक्षी पट्टा नहीं बंधा होता है लेकिन उनकों जब वो सड़क से गुजरते हैं तो गड़ों का सामना आम जन्ता को भी करना पड़ता है और स्मार्ट सिटी का बजट आधा करने वाली भी आप अब इस बात को मानेंगे आपके स्मार्ट सिटी का बजट केंद्र सरकार की ओर से आधा किया गया मानेंगे आप इस बात को गरीमा जी केंदर सरकार ने जब जब भी यहां पर धन के आवश्यक्ता हुई सर राजी की सरकार खर्च नहीं कर पाए 1000 करोड से 550 करोड कर दिया गया 450 करोड केंदर ने वापस ले लिए और कारण ये बता गया कि राजी सरकार ने खर्च नहीं किये इसलिए हमें लेना पड़ा अब आप बताईए डेबर रंजीन की सरकार है स्मार्ट सर्जी का काम पूरा नहीं हुआ पैसा वापस चला गया गरीमा जी केंदर का अंश होता है राज्य का राज्य का अंश थोड़ा कम हुआ है लेकिन केंदरी ने साथ ही हमको यह आश्वस्त भी किया है जितने भी धन की अवश्रक्ता होगी धन की बिल्कुल कमी नहीं होने दी जाएगी और मैं सोचता हूं आप जो अभी बात कर रहे हैं दो तीन महीने पहले बहुत युद इस तर पर स्मार्ट सिटी का काम चल रहा है और मैं सोचता हूं अगले दो तीन चार महीने में स्मार्ट सिटी का काम लगबग उन्ता की और हो जाएगा और एक दिविये भविये स्वार्ट सिटी हम आप सब के सामने होगी और विपक्ष का काम मैं सोचता हूँ किवल आलोचना करना ही नहीं दो दोखने बहुत कम ही ऐसे मोखे होते जब किसी काम की तारिफ कर दी जाए इसमें कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन सबसे बड़ी बात वपक्षी सवाल नहीं उठाता कुछ ऐसे मुद्दे होते हैं जो आम जन्मानस को जिनका सामना करना पड़ता है और वो उठती भी हैं इस बात को आप बिल्कुल भी नकार नहीं सकते खैर आपके पास लोटेंगे कि नम आशानों से वह जाएंगी आपको है कि में बदलाव करेंगे उससे का समस्याँ दूर हो जाएंगी है कि इसे कुछ निया होने वाला है एब एंगा कामिàn की हो रहे हैं वीछ को देखें आप जो जो मेरेल पुद्देश को उत्राखंड को चाहिए जो यहां को चाहिए बहु कानून चाहिए आपको इस्थाई राजदानी चाहिए आपको बेरोजगारों के लिए रोजगार चाहिए सब्सक्राइब आपको बोले दीजे अगर दस साल सरकार उनकी थी तो आपकी तो हर बार सर संजीव जी संजीव जी उनको बोले दीजे देखी वो बीच में नहीं बोले थी आपके पास आऊंगे आप फिर से अपनी बात रख सकते हैं और रही बात आपने कह दस साल आपकी सरकार थी सर आपकी सरकार को भी अब दूसरा कारेकार शुरू हो चुका है ना आपने पहरे कालेकार में जो बादे के थे वो अब तक भी नहीं पूरे हुए तो कम से कम उन आरोपों को मढ़िये जो आप पर ना लगे हो ठीक है आपके पास आएंगे संजीर जी अभी उनको बोलने देजिए उसके बाद आते हैं जो आपने बुला कि आप जो है जितने भी आपने बुद्र कानून मांग रहा है बुद्र कानून देजिए लेकिन सवाल मेरे भी है कुछ जो जनता की ओर से आया है वो यह है कि देखे अभी संजीब जी ने कहा मैंने उनको भी से खैजिए उनको वाक्त है क्योंकि उत्रह खंड के साथ यह समस्या ओगई है वह आते हैं अपने पहले वाले पर आरोप मड़ते हैं आप मैंटें आप कहते हैं ने चयंकि इसके बीच पिस्ती रहेगी आपको भी जनता ने मौकार दो क्या आप नहीं दे सकते थे आपने विदान बवन बना कर यूँ खड़ा कर दिया वह बिल्डिंग बन कर त्यार हो गई को दिख्टत है और बहुमत की सरकार है इनकों कहां सी कोई कहां सर्कार आपकी भी थे ना आपको भी तो जनता ने सता बें बठाय था तब आप क्या कर रही थी आपने क्यों समस्याओं को दूर नहीं किया अपके सरकार में बहुत जोर शेंटा था सुनीता जी सुनिये मेरे बात को सुनिये आप पूछ नी देगा सवाल उन से अभी सुनीता जी आप पहले सुनिये उसके बात आप पूरा करिए आप संजीव जी से सवाल लगातार करिए लेकिन आप मेरे सवालों का जवाब दीजे ना संजीव जी सुनने को तयार नहीं है वो अप्री बात क्या रही है सुनीता जी आपको सुन आपको सुन प्लीज म्यूट करिए उनको प्लीज म्यूट करिए ठीक है ठीक है मनुझ जी मनुझ जी आप देखिए सुनीता जी बोल रही है सुनना किसी को पसर नहीं है आप बताए यही होता रहा है उत्राखंज में उन्होंने का कि हमसे पहली वाली सरकार ने कुछ नहीं किया जो नए है वो कह रहे है कि उन पर भी आरोप लग रहा है कि भाई देखे मुझे लगता है कि राजनितिक दलों को कुछ सीखने के आउशकता है और वो सुखसे बड़ी सीखने के आउशकता यह है कि अपने प्रोग्राम सेंड पॉलिसी को अपने विजन को जनता के सामने कैसे रखा जाए इसका इस मौके को जब वो किसी भी चैनल में राश आप जनता के सामने पहुंचा है और वहां कि जनता का सामने के रहे हैं और मन में अपना इरादा बनाते जाती है जनता भी एक सर्टेन आइडिलोजी को पसंद करती है और आइडिलोजी के साथ-साथ वो चाहती है कि जब भारत एक लोगतांतरिक राष्ट है और भारत के भीतर जो नागरिक है उनको कुछ सुधा मिलनी चाहिए उनके लिए जो है सरल बनना चाहिए अगर हमने कोई कटिन समय देख तो हमारे आने वाली पीडी हमारे बच्चों को बहुत से सुरक्षित मिलें यह यह सोच के साथ प्रते एक नागरिक मुझे लगता है कि यह सोचता है लेकिन राजनितिक दल वो प्रूग्राम ओफ एक्शन या प्ला अगर बिगडाल बिल्लियां लड़ रही होंगी तो आपको यह शीकिर साहित में खड़े हो जाई यह तर्व नहीं है और मुझे लगता है कि इसलिए हो रहा है क्योंकि इत्रह खंड में जो एक हाड़ एलेमेंट होना चाहिए राजनिती का, जो शेति राजनिती से जोड़ा हो या सुशासंग पार दर्शित आपने बात करने वाली राजनिती हो, वह focal point डेबलब नहीं हो रहा है, और ये आवशक है कि उत्राखन की राजनिती में वह focal point जितना जल्दी आये, तब ये धिंगा होगी और उत्राखन को बचाने में उल्दिशा में राजनिती जो काय कल्प है, वह आ सकेगा, ऐसा मेरा मात है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मनुद जी, अनुपाम जी के पास चलते हैं, जल्दी से चोटी से प्रिदिक्रिया, उसके बाद संगेदा जी के पास आएंगा, नहीं है, उत्राखन, कुछ सीटे हैं, उनमें से अगर आप कुछ पर भी अपना रुत्बा कायम कर पाते हैं, अपना लोगों का जो विश्वास है, वो जीत पाते हैं, क्या ये जो बदलाव हो रहे हैं, चुनाप से पहले, क्या ये असर डालेंगे, क्या आप इस जगह पर की लड़ाई नहीं है, हमारे सामें तो पूरे उत्राखन की अस्तित्व को बचाने की लड़ाई है, क्योंकि उत्राखन की प्रिचक राजजी की जो परिकल्पना थी, वो जंगल जमीन की थी, और आज चाहे कॉंग्रेस की सरकार रही हो, चाहे भार्त जिंतर पार्ट्डिक की आपके इसी पैनल में बैठके दोनों अपने अपने पॉल पट्टे खोलते हैं, इन दोनों ने ही ना तो कोई काम किया, व्रेस्टचाह के लावा कुछ नहीं किया, एक जना कहता है, तुमने एक करोड़ का किया, तो दूसरा कहता है तुने तो पहले से दो करोड़ का करके सिरफ लॉलिपॉप दिया गिया ग्रीश निकालीन के नाम से और प्रेम चन्द ने अपने बहत्तर लोग डाल दिये पैसे खा के वहां पे विधान सभा के करमचारी बना के यहां देहरादूल में यह लोग विधान सभा का निर्मान करवा रहे हैं क्यों जब गैंड हैं जनता को एंडा को अपना शीट फांते हैं जब इस उत्रकंड की चाहा है क्योंड नहीं हों तो यह क्यों भूकानून को खुड़द करते हैं ठीक पूरा नहीं कर रहे ठीक है ठीक है सर आपके पास लोटेंगे वक्त बहुत कम एक आखरी बहुत चोटी से प्रितिक्राम संगिताजी से रहेंगे हम आडने वाला में उस्हें का और धिक्राम से तह्म को हम आखै पारियां पता इने को अने रहेंगेटाम की जल्दा आमादमी पाल्टी पर भरुता जताएगी और आने वाला समय आमादमी पाल्टी को ठीक है बहुत शुक्राइब आप सभी का तुछ आज देवुमी के डंगल में वस्तार से बात करे थी क्या कर आने वाले चुनावों से पहले जो बदलाव होने जा रहे हैं क्या य तर एकन्यूस दिया, नमस्कार.